हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का YouTube channel English grammar by P.K. Sir में स्वागत है, वेलकम है। आज से हम एक नई सीरीज चलाने वाले हैं जो कि टीजीटी के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है, इसलिए वीडियो को पॉज ना करें, पूरा देखें। तो मोस्टली हम लोग देखते हैं TGT English Grammar में Error, Error से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इसलिए Error से, Error पर हमारा ज़्यादा फोकस रहेगा। तो आज सबसे पहले हम Noun और Noun में कितने, अ, मतलब जो Number होते हैं उसमें कितने प्रकार के एरर्स होते हैं, कैसे एरर्स बनते हैं, यहाँ से हम चर्चा शुरू करेंगे और आपको समझाते चलेंगे। तो देखें, पहला पॉइंट देखें, कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो सिंगुलर और प्लूरल, एक वचन और बहुवचन में समान रूप से रहते हैं। मतलब चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, दोनों में समान रूप से रहते हैं। जिसमें आपका सीप है, डियर है, स्वाइन है। सीप भेड़, डियर हिरन, स्वाइन सुअर, ये ऐसे वर्ड हैं जो सिंगुलर और प्लूरल में दोनों, दोनों में समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। और ध्यान देंगे, सीप का कभी सीप्स नहीं होता है कि आप जो है सीप्स कर दें, ऐसा नहीं होता है। ठीक उसी प्रकार से डियर का डियर्स नहीं होता है, ये सब गलत हो जाते हैं। स्वाइन का स्वाइंस नहीं होता है। एग्जाम में क्या करेगा, एग्जाम में आपको सीप के स्थान पर सीप्स लगा के देगा, डियर के स्थान पर डियर्स लगा के देगा, स्वाइन के स्थान पर स्वाइंस लगा के देगा। इसलिए आप लोग क्या करिए, इनसे बचें। ठीक है, एग्जाम्पल से देखिए, the sheep is grazing, the sheep is grazing, ये आपका शुद्ध रूप है। अब आपको गलत क्या करके देगा, द सीप्स आर ग्रेजिंग, आपको सीप लगा के देगा, शीप, सीप्स और लगा के देगा आर, सीप्स आर ग्रेजिंग, जो कि एकदम गलत है। सीप में यस नहीं लगेगा और ये जो है जब यस नहीं लगेगा तो आर नहीं बनेगा। ठीक है, तो द सीप्स आर ग्रेजिंग नहीं होगा, द सीप इज ग्रेजिंग होगा। और जब इसका प्लूरल बनेगा तो प्लूरल भी आपका Many sheep sheep are grazing. अब यहाँ पर आर लगा है तो आप सीप में यस नहीं लगाएंगे। ठीक उसी प्रकार से the deer is running in the field, यह एक वचन को शो कर रहा है, और the deer are sitting in the forest, यह बहुवचन को शो कर रहा है। इसलिए कभी भी आप भूल करके डियर्स नहीं करेंगे, ठीक है। एग्जाम में क्या करेगा, डियर्स आर करके देगा, तो डियर का डियर्स नहीं होता। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखें दूसरा नियम, कुछ नाउन्स दिखने में सिंगुलर होते हैं, कुछ नाउन दिखने में सिंगुलर होते हैं लेकिन अर्थ में प्लूरल होते हैं। ये आप ध्यान देंगे, कुछ नाउन्स दिखने में सिंगुलर होते हैं लेकिन अर्थ में क्या होते हैं, प्लूरल होते हैं। जैसे आप देखेंगे आपका बा आपके पास है police, people, public, cattle, poultry, vermin, gentry, military. ये सब क्या है, दिखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन इनका अर्थ क्या होता है, बहुवचन में होता है। इसलिए जब ये बहुवचन होंगे, इनमें जो हेल्पिंग वर्ब होगा, जो भी हेल्पिंग वर्ब होगा वो क्या होगा, वो प्लूरल होगा। जो भी हेल्पिंग वर्ब होगा वो क्या होगा, प्लूरल होगा, ठीक है। अब यहाँ एग्जाम्पल से देख लें, Cattle are grazing in the field. तो ध्यान देना एग्जाम में क्या करेगा, cattle is grazing in the field ऐसा करके देगा, या cattles are grazing in the field. तो जितने भी वर्ड है ना, इसमें यस नहीं लगते हैं, इसमें जो है यस का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है। तो cattle are grazing in the field, cattles are नहीं होगा। The police have arrested the thief, the polices have arrested the thief नहीं होगा, या the police has arrested the thief नहीं होगा, ठीक है। The gentry of his village are not come in this function. Gentry मतलब होता है अच्छे लोग, गणमान्य लोग। तो इसमें क्या होगा, gentry of this village are not come in this function. तो ठीक है, यहाँ जेंट्रीज नहीं होगा या जेंट्री इज नहीं होगा। ठीक उसी प्रकार से the people of this society are genius, तो यहाँ पर द पीपल इज नहीं होगा और ना ही द पीपल्स आर नहीं होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दिखने में भले ही सिंगुलर दिख रहे हैं लेकिन इन लोगों का प्रयोग क्या होता है, बहुवचन होगा। जितने भी वर्ड हैं इसको आप याद कर लें। नेक्स्ट रूल है, कुछ नाउन्स केवल सिंगुलर में ही प्रयोग होते हैं। दिखने में आपको कुछ ऐसे लगेंगे कि ये बहुवचन के हैं, लेकिन इनका प्रयोग जो है सिंगुलर में ही होगा। जैसे आपके पास हैं news, offspring, scenery, advice, hair, furniture, bread, information, luggage, mischief, poetry, machinery, alphabet. तो आप लोग देखिए, न्यूज़ हुआ, एडवाइस हुआ, फर्नीचर हुआ, इंफॉर्मेशन हुआ, ये लगभग एग्ज़ाम में आते रहते हैं। तो ये क्या होते हैं, इनका प्रयोग हमेशा सिंगुलर में ही होता है। सिंगुलर का मतलब ये हुआ कि सिंगुलर वर्ब का ही प्रयोग होगा। जैसे for example, his information is correct, ठीक है, तो हिज इंफॉर्मेशंस आर नहीं होगा, जब भी होगा सिंगुलर में होगा, his information is correct. His hair has turned grey, यहाँ हेयर्स हैव नहीं होगा। The scenery of Kashmir is beautiful, ये एग्जाम में बहुत आता है। द सीनरीज ऑफ कश्मीर नहीं होगा, the scenery of Kashmir is beautiful होगा। The advice of my father is very useful, यहाँ एडवाइसेज नहीं होगा, ठीक है, यहाँ एडवाइसेज नहीं होगा। तो हमेशा ये सिंगुलर में होंगे और आपका जो वर्ब होगा वो भी सिंगुलर ही होगा। ये चीज़ हमेशा आप ध्यान रखें। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। इसकी दूसरी कड़ी या जो श्रृंखला चल रही है नेक्स्ट वीडियो में हम देंगे। और आप लोग अगर, अ, भाई नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, like share ज़रूर करें, सपोर्ट करें। धन्यवाद।